प्रिफाइन्ड होते होते हम थोड़े अच्छे मनुष्य बन गए हैं या फिर बिगड़ गए हैं लेकिन यह वैग्यानिक भी बोलते हैं कि यह मनुष्य कभी जैली फिस से प्रारंब हुआ है जैली फिस जो पंपिंग करती है अपना हार्ट जैस पंपिंग करता है बोलता है यह मनुष्य वाई से शुरू हुआ है यह मनुष्य की फाउंडेशन जैली फिस से है अनुभावी वेग्यानिक बोलते हैं लिए शास्त्र तो पहले से ही बोलते हैं कि बड़े भाग से मिला है मनुष्ट का शरीव तरह तरह की यौनियों में हम बटके हैं और आप यह नहीं समझना कि यह जो मरमर के जो जा रहे हैं यह सभी वापिस मनुष्टी बन जाएंगे नहीं कोई जानवर बन रहा है जाकर के अपने कर्मों के अंसार वापिस गिर जाते हैं जानवरों में फिर यह चक्कर लगाते हैं इदर उदर जानवरों को होश नहीं है इतनी बुद्धी नहीं है उनकी पास सोचनी की शक्ती नहीं है तो इसलिए वो जानवर के यौनियों में इदर उदर लुड़क पुड़क होते डोलते हैं कभी भेडिया बनते हैं वॉल्फ कभी सिंग बन जाते हैं बड़ी मांस खाने की आदत डाली निजिंदगी बर तो सिंग चांस देती है प्रकरती जाओ बच्चा सिंग बन जाओ खूब खाना एक एक दिन में चालिस चालिस किलो चालिस किलो मांस एक बार में सिंग खा लेता है चाहे हो दूसरे दिन नहीं खा है लिए एक बार में उखा लेता है पूरी तो चालिस किलो, खूब खाना, अभी अभ्यास किया न, कर रहा है समाज, जहां भी जाओगे, हाथों में मांस, अंडे, मांस, मुर्गे, मच्छे, सूर, गाय, बीफ, हर एक दुकानों पर, बड़े-बड़े इस्टोर हैं, यहां न्युवार्क में देखता हूँ, हर एक आदमी ऐसा, इसका मांस है, क्या खारने, फिर चीलों में, कवों में, और मनुष में क्या बेद रह गया, वो भी मांस के उपर ही नजर रखते हैं, मनुष ने, समाज ने भी मांस के उपर ही अपनी नजर टिका दिये, और सब जगे से ध्यान अटा दिया, कि मांस काओ, अच्छा-चा कुकिंग करो, और शराप पीओ, मस्तरो, फिर तोड़ा गदा बोश तो डोला पड़ेगा, नोकरी योकरी तो करनी पड़ेगी, काम तो करना पड़ेगा, दफ्तर तो खोलना पड़ेगा, लिए ये काम मत चुगो, और वो स्वाद के लिए ही एक गुलाम बना रहता है जिन्दगी पर, इसी स्वाद को पूरा करने के लिए, और वो तरह तरह के जूट वो लेगा, पाप करेगा, बेइमानी करेगा, दोका देगा, बेमन श्यता सा देगा, इसी काम के लिए, खाना, पीना, सोना, बेमे तुन, निद्रा, आहार, शास्त्र कहते हैं कि ये प्रतेक जीव में भी होता है, बेमे तुन, निद्रा और आहार, भोजन, लिए मनुष्य को भगवान ने इतनी हायस्त सोचने की शक्ति दिये, कि कम से कम अपना आहार तो शुद करके खाए, और इसे तरक्य है, आहार शुद्धी सत्व शुद्धो, सत्व शुद्धी दुरुश्मर्ती, इस्मर्ती लब्दे सर्व गरंतिन, सारे ब्रह्म के गांठ ने खुल जाती है, शुद्ध आहार जिसका होता है, ब्रह्म निवारन हो जाते हैं उसकी जीवन में, वो इस केवल आहार शुद्ध करने से, और समाथ चूख जाता है इन बातों से, शास्त्रों में सरदा नहीं, भगवान गुना कारते हैं, और भोग विलाशों के लिए कुछ भी करते हैं, तो फिर अंदकार में जीवन हो जाता है, नहीं, यूटर्न ले लेना चाहिए समाज को, दिशा परिवर्तन कर देनी चाहिए, तब सुख संब्रिद्धी हाथ में लगेगी, उससे पहले नहीं, आहर के अंदर सारी सीक्रेट्स हैं, यह पंचकोसी यात्रा है आहर की, पंचकोस तयार करता है आहर, शास्त्र तो कहते हैं, अन से ही, अन के मैध्यम से ही, और यह आत्मा एक दूसरे माता पिता के गर्वस्त में चली आती है, सत्य है, आर फाउंडेशन है, कैसे जीवन होगा आपका आर की बिना, यह तो फाउंडेशन है संसार का आर, यह फाउंडेशन की बात की जा रही है, कि आपका foundation कैसे हुआ है उस हिसाब से आपका जीवन चलेगा लिए उन्हों foundation में भी आप correction कर सकते हैं foundation आपने चाहे गलत किया हो लिए आप सुधार कर सकते हैं U-turn ले सकते हैं चाहे माता पिताओं कि मैं अदिम से गलत foundation हो गया या समाज society के कारण से कुछ गलत मार्ग में भटक गए लेकिन कोई संतों के शब्दों पे विश्वास हो सरदा हो या शास्तरों में सरदा हो तो आप ये गलत मार्ग को छोड़ दीजिए ये दुख का कारण बनेगा और सत मार्ग पर आ जाईए आपके जीवन के रत को सत पत पर लाईए तभी आपको सुख मिलेगा तभी आपकी आयू लंबी होगी आयू सत बुद्धी डवलप होगी आयू सत बलारोग्या सुख प्रीती विवर्दना इनका इनमें बृद्धी होगी विवर्दना मींस बृद्धी होना विकास होना आपकी बुद्धी का विकास होगा आयू का विकास होगा स्वास्त का विकास होगा प्रीती का विकास होगा प्रीती के फूल लगेंगे आपके बगीचे में इरदे रूपी बगीचे में प्रेम के जरने फूटेंगे जब आपका आर शुद्ध होगा प्रेम मई होगा, प्रेम से पकाया होगा, इमानदारी से कमाया होगा शाकाहारी होगा और प्रभू को और अर्पन किया होगा कि आओ मेरे प्रभू आपने मुझे सब कुछ दिया निहाल कर दिया सुन्दर नेतर दिये बुद्धी दिये और शुद्ध भोजन दिया सुन्दर गहूं बास्मुती राई सुन्दर दाल सबजिया चटपड़, सब कुछ है, कोई कमी नहीं, रश युक्त हैं, घी दूद मलाई, दही, दही कितनी अच्छी, अम्रित हैं, दही, दूद, घी, गेहूं, चावल, सबजियां, फ्रूट, ड्राइफ फ्रूट, नाना प्रकार के भिंजन, शाकाहारी के अंदर, शाकाहार भोजन में हैं, उनको ग्रेण कीजिए, ये आपकी सबसे स्रेष्ट बुद्धी का सूचक है, कि आप बुद्धी मान हैं, यू आरे वाइज मैं, वेकम ए वेजिटेरियन परसंग, ओभववान ये गीता में प्रेरना देते हैं समाज को, आयू सत्तु बला रुग्य सुख प्रीती विवर्दना, रश्याह इसनिकदाह, इस्थिरा, हिर्द्या, आहारा सात्विक प्रिया, तो साथ्विक नहीं हो आज तो बन जाओगे लिन बनोगे तो आहार के माध्यम से ही साथ्विक हो वो भी आहार के माध्यम से ही आप साथ्विक इस तर पर आए है और तो कोई जरिया नहीं है आपकी पंच कोशी यात्रा अन है आपका शरीर अन है प्रान वायू अन है, मनों में कोश है, अन से ही मनों में कोश है, ज्ञान में कोश है, विज्ञान में कोश है और उसके पर आत्मा है, सचिदानंद तो अपनी जो परकोटे हैं पांच, जिनको पंच कोश कहा है इन परकोटों को सतोगुणी बनाएं, शुद्ध बनाएं, आपका शरीर सतोगुण में रहना चाहिए, आपका बलड, सीमन सतोगुण होना चाहिए, आपकी प्रानवायू सतोगुणी चलनी चाहिए, सतोगुण में शुद्ध कर्म होते हैं, आपका मन, बुद्धी, एहंकार चित्त के विचार, ये सब सतोगुन में होने चाहिए, तो ये तब होंगे सतोगुन में, जब आहार सतोगुनी करेंगे, सतोगुनी व्यक्ति को भी रजोगुनी आहार डुबो देता है, सतोगुनी बना देता है, रजोगुनी बना देता है, मेरा मतलब, तात पर ये कहने का, तमुगुनी आर ग्रन करोगे तो आप कितनी भी शत्वुगुणी हो गिर जाओगे तमुगुन्य मा आजाओगे चै महत्मा ओ या ब्रामन ओ या और कोई सादु पूरुस हो या बड़ी योगी पूरुस हो आप आर जब विगाड रहे हो तो आप सब बढड जागा आपका सारा, सारे ब्रश्ट, बुद्धी ब्रश्ट, मन ब्रश्ट, अहर के उपर बहुत डिपेंड करता है, आप से प्रारतना है, आपका आहर आप सही करें, शुद्ध आहर करें, आपकी किचन शुद्ध हो, लाग बोलें डॉक्टर, डॉक्टर तो जो करेगा, वो ही तो डॉक्टरों ने अपना शरीर जब सतोगुणी नहीं बनाया डवलप किया तो आपको कैसे वो सतोगुणी चीज बतलाएगा कोई अच्छे बैद से परामर्श करेंगे तो आपको सत पत को बतलाएगा सतोगुणी सत शब्दी बोल रहा है कि सत पत ये सत है सत गुण ये गुण सत है इस गुण से ही इस क्वालिटी से ही आप छलांग मार सकते हैं इटरनीटी की और वैकुंट की और और कोई जरिया नहीं भाना जकी और जगुण से जबिए रजगुण्ओं कि और बाद की ये यारी ऑज्द ही यानी मिटे यह व्यश EMP भार बार इधरी जन्मोगी इंह नहUAं गए इसका नाम रज आप जमानी मिटे रजगुण रजगुण में पर तमयानी अंदकार यह हमेशा जनम-जनम तुमको अंधेरे में जैसे अंधेरे में जैसे कौकरोचेज रहती है चुए रहती है जितना अंधकार होगा उतने इंसेक्ट्स जादा होगे ऐसे ही आपको अंधकार में कीडे मकोणों की तरह रखेगा ऐसे जीवन में रखेगा तो बुद्धी मत्ता कहा है आपकी सत्वगुण में होनी चाहिए सत्वगुणी बनिए सत्वगुण के लिए सत्वगुणी आर कीजिए रजगुणी आर का वरनन भगवान स्री कृष्ण नहीं आपर किया है कट्व अमल लवनाति उष्ण त्रिक्ष्ण विदाहिना आहारा राजस सेश्टा दुख शोका मैं प्रदा अब देखिए सेकिंड नंबर है रजगुणी आर भगवान ने पहले कह दिया इस लोग में कि रजगुणी व्यक्ति जो होते हैं उनको रजगुणी आहार ही प्रिय लगता है क्योंको उन्होंने रजगुणी बना लिया है अपानी विचारदारा को अपनी सुभाव को अपनी नेचर को अपनी बुद्धी को तो उनको रजगुणी आहार ही पसंद आए गा इसमें क्य कड़े, कड़े आहार, जो कड़वाट देते हैं, अमल, अमल कहते हैं, कट्व अमल, लवनात, उश्न, तीक्ष्न, विदाही नहां, अमल यानि खटे, कड़वे, खटे, तीके, विदाही नहां, जो जलन पैदा करते हैं, तीक्ष्न, तीके, ज़्यादा मिर्ची मसाले भरे हैं, रूख, रूखे, जिनमें कोई प्रेम नहीं है, रूखे हिर्दे से पनाएं, पकाएं, रूखे हिर्दे, प्रेम बड़े हिर्दे से कोई शिकार करता है, कि हिर्दे में प्रेम बड़ाओ और शिकार कियाओ, बड़ा रूखा हिर्दे चाहिए शिकार करने के लिए, एक चिडिया को मारने के लिए बड़ा रूखा सा हिर्दे चाहिए, तब ये शिकार होता है, ये रूखा सिकार, इस प्रेम नहीं होता, प्रेम बड़ा सिकार कैस प्रेम बराहर दै शिकार नहीं कर सकता है। शिकार करने से पहले दै को रूğl ख़ाव बनाना पड़ता है। जो आपका विवावार किसी के साथ में रूखा होता है। मूझ फेर के निकल जाते हैं, थोड़ा मूझ फुला लेते हैं, आंखे ठीड़ी कर लेते हैं तर इर लेते हैं नहीं बात करने हैं से निकल चलो से रूखा सा सुभाव दिखाते हैं रूखा भी हवार करते हैं ऐसे रूखा फिर्द चाहिए कुछ वाइलेंटी फूड अरजित करने के लिए वोने इतनी सुन्दर पंची होता है कैसे मारोगे इतनी सुन्दर बन में हिरन होते हैं उनके बच्चे होते हैं घास खाते हैं किसी को नुकसान नहीं करते हैं सताते हैं ऐसे निर्दोस को कैसे मारोगे अगर रुख है रुखा हिर्दा नहीं है आपका तो तो रजगुणी पुरुष रूखे होते हैं और रूखाई भोजन करते हैं फिर क्योंक जिनका भोजन करते हैं वो भी इनसे कोई प्रेम करता नहीं है शेकारी से हिरन क्या प्रेम करेगा वो भी रूखाई हो जाता है मोर नाजता है उसी के सामने जो उसका प्रेमी होता है जो प्रेम की नजर से उसे देखता है मारने की दृष्टी से कोई देखता है उसके सामने कैसे नहीं तीके चटपटे मांस इत्यादी भोजन नहीं करना चाहिए रजोगुन में यह जादा होता है तमोगुन में तो बिलकुली निमने श्तर पर होता है सड़ा गड़ा बासी सब कुछ होता है देखा जाए तो तमोगुन का ही उंचा सिरा जो है यह रजोगुने और तमोगुन का नीचला सिरा है वो तमोगुन है कई रजोगुन का जो नीचे का भाग है उसको तमोगुन बोला है और रजोगुन के उंचे सिरे को रजोगुन बोला है रजोगुन तमोगुन से बाहर निकलेंगे तब ही आपको वरना रजगुन में तो दुख है, शोक है, चिंता है, फिकर और बीमारिया है दुख शोका मैं, आम है वानी बीमारी प्रदायानी प्रदान करने वाले होते हैं ये भोजन कडवे क्या हैं, शराब कडवी हैं, ज्यादा कडवे नमक वगरा खा रहे हैं, साल्टी ब्लड प्रेसर हो रहा है, शराब हैं, ये कडवे, तंबा कुँ है तंबा कुँ मीटी होती है, कडवी होती है, उल्टी आ जाए अमल है अमल भी कड़वी होती है भौत कड़वी होती है खाएंगे तो खाएंगे नीजा इतनी कड़वी होती है सारे ब्लड को कड़वा कर देती है ये सब रजोगुन तमुगुन है गट्रू अमल लवनात उष्ण तीक्ष्ण विदाईना आहारा राजस सेष्टा दुख शोकामे प्रदा ये राजसों को प्रिय आहार जो है ये राजसी आहार ये दुख और शोक यानि चिंताईं और दुख और आमाई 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 आमे यानि भीमारी ये बीमारी को देने वाले हैं आपको सिक करने वाले हैं मन को मस्तिस को विचारों को बुद्धी को शरीर को सिक कर देंगे बीमार कर देंगे इसलिए रजोगुनी समाज भी दुखी है बीमार है और चिंतागरस्त है